दोस्तों नमस्ते, मैं हूं नीरज और आप देख रहे हैं grow my India YouTube channel. एक बार फिर उपस्थित हूं आपके समक्ष बकरी पालन पर आधारित एक नई वीडियो के साथ। और दोस्त, आज की वीडियो खास करके वैसे युवाओं के लिए, वैसे हमारे किसान बंधुओं के लिए है जो बकरी पालन की शुरुआत करना चाहते हैं। लोग शुरू में काफ़ी कंफ्यूज हो जाते हैं दोस्त, कंफ्यूज रहते हैं कि भाई बकरी पालन करें तो किस ब्रीड से करें। और ख़ास करके आज जो बात होगी बिहार में बकरी पालन की होगी। बहुत बड़ा रॉकेट साइंस नहीं है, हर कोई इसको कर सकता है, बशर्ते कि सही दिशा में सही जानकारी लेकर के किया जाए। तो आज एक रियल टाइम एक्सपीरियंस आपको देखने को मिलेगा आज की वीडियो में। और मैं यहाँ पहुँचा हूँ बाबा गोट फार्म, जो पालीगंज के समीप महाबलीपुर गांव में है। लगभग चार वर्षों से ये बकरी पालन के व्यवसाय को कर रहे हैं और सफलतापूर्वक कर रहे हैं। काफ़ी लंबे समय के बाद इनके फार्म में मैं आया हूँ। तो उस समय जब मैं इनके फार्म पर आया था तो काफ़ी ब्लैक बंगाल की बकरियाँ हुआ करती थी, लेकिन आज जब मैं यहाँ पर आया तो गिने चुने ब्लैक बंगाल बकरी यहाँ पर है, बाकी सारे के सारे क्रॉसब्रीड पर है, कुछ बरबरी है तो कुछ करोली कोटा है तो कुछ और है। बहुत सारी जानकारी आपको इस विषय पर मिलने वाली है आज की वीडियो में, तो बने रहिएगा दोस्त इस वीडियो के अंत तक। तो चलिए शुरू करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि आखिर बकरी पालन किया जाए तो किस ब्रीड से किया जाए और किसमें ज़्यादा मुनाफा हो सकता है। सारी जानकारी इस तरह की आपको मिलने वाली है इस वीडियो में। तो चलिए मुखातिब होते हैं ओमकार बाबा से, जो काफ़ी अनुभवी किसान हैं और रियल में जो भी बोलते हैं डंके की चोट पर बोलते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं दोस्त। बाबा स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पर आपका।
नमस्कार नीरज जी, आपको भी बहुत बहुत स्वागत है। इस पानी भरे रास्ते में आप आए और लोगों को आपके माध्यम से साफ सुथरा जानकारी मिले, उसका बहुत बड़ा उसका एक श्रेय आपको जाता है।
जी, हमारी कोशिश रहती है कि हमारे जो भी किसान मित्र हैं, जो किसान बंधु है, जो बकरी पालन के क्षेत्र में आना चाहते हैं, उनको सही और सटीक जानकारी मिल सके। और इसी के संदर्भ में मैं आपके पास आया हूँ बाबा, और बहुत लंबे समय के बाद मैं आपके पास आकर वीडियो बना रहा हूँ। तो उस समय जब आया था तो आपके यहाँ काफ़ी संख्या में यहाँ पर ब्लैक बंगाल बकरी हुआ करती थी, और आज मैं गिना चुना देख रहा हूँ, तो आखिर क्या वजह है?
सर वजह यही है, शुरुआती दौर में कोई भी करे, शुरुआती दौर में कोई भी बकरी पालन जब करता है तो उसको क्षेत्रीय बकरी से ही शुरुआत करना चाहिए। लेकिन जहाँ तक सवाल आता है कॉमर्शियल गोट फार्मिंग की बात, जहाँ पे इससे आय और व्यय का मतलब मुनाफा हो, तो उसके लिए सर इसमें आपको क्षेत्रीय बकरी से बदल करके आपको बाहरी ब्रीड पे आना एक मजबूरी है।
मजबूरी इसलिए है कि जो हमारी देसी ब्लैक बंगाल है वो अगर हम एक साल पालते हैं तो उसका बॉडी वेट जो है पंद्रह किलो अठारह किलो पे चला जाता है, इससे ज़्यादा हो नहीं पाता है। और बाहरी नस्ल की बकरी जब हम एक साल तैयार करते हैं तो ट्वेंटी फाइव प्लस हो जाता है। तो आखिर बकरा का तो मटन पर्पज़ से हम लोग व्यवसाय कर रहे हैं, तो जितना ज़्यादा मटन होगा, जितना ज़्यादा बॉडी वेट होगा, उतना ज़्यादा मुनाफा होगा। तो हम क्यों ब्लैक बंगाल की तरफ जाएं? उतना ही खर्च, उतना ही मेंटेनेंस, उतना ही मेहनत, मेंगना बहारना, झाड़ी ला कर देना, खिलाना, चराना, ये सब सब कार्रवाई करने के बाद एक साल के बाद हमें पंद्रह के जी मीट मिलता है बॉडी वेट। और वही अगर हम बाहरी ब्रीड पे काम करते हैं तो हमको एक साल में पच्चीस से तीस के जी मिलता है।
बाबा ठीक है, आपका एक्सपीरियंस है, हमारे दर्शक भी देख रहे हैं, तो कुछ एग्जाम्पल जो आपके पास है हमारे दर्शकों को दिखाइए।
अभी हमारे पास ये बच्चा वार्ड है, इसमें बच्चों को खाना पीना मिलता है। इसमें हम आपको कुछ बच्चे दिखलाएंगे, आप आइए। देखिए सर, ये ब्लैक बंगाल है, ये ब्लैक बंगाल है और ये चार से पाँच महीने का बच्चा है।
ये पाँच महीने का बच्चा है।
हाँ, चार से पाँच महीने का बच्चा है। अब इसका बॉडी वेट देखिए, अभी मुश्किल से सात किलो या छः किलो होगा, मुश्किल से, इससे ज़्यादा का नहीं है। उसके बाद और भी ब्लैक बंगाल का बच्चा है, देखिए यहाँ है, ये भी चार से पाँच महीने का बच्चा है।
इसका बाप शायद बरबरी है सर।
हाँ, इसका बाप जो था बर्बरी नहीं, बर्बरी क्रॉस एक ब्रीडर था, तो क्रॉस ब्रीड है, लेकिन मदर इसके पास, मदर के पास दूध ही नहीं था। तो जब दूध ही नहीं होगा बकरी के पास तो बच्चा क्या ग्रोथ करेगा।
और शायद ये जो बच्चा है ये भी ब्लैक बंगाल का ही है सर।
हाँ, ये भी ब्लैक बंगाल का ही है।
ये कितने दिन का होगा सर?
ये सर करीब करीब तीन महीना प्लस है।
ये तीन महीने का बच्चा है। लगभग कितना वजन होगा सर इसका?
हाँ, इसका सर अभी पाँच के जी प्लस जा रहा है, पाँच के जी प्लस छः के जी के आसपास होगा।
हाँ, अब हमारे दर्शकों को बाबा, अब सर हमारे दर्शकों को वो बताइए जो जो दर्शक हमारे देखना चाहते हैं, जैसे कि आपने बताया कि क्रॉस ब्रीड या उन्नत नस्ल के जो बच्चे आपके यहाँ आए हैं, उसका बॉडी वेट तीन या पाँच महीने में कितना हुआ वो हमारे दर्शकों को दिखाइए।
ये देखिए सर,
अब यहाँ से बोलिए,
ये बच्चा देखिए, ये सिरोही और क्रॉस ब्रीड बकरी का बच्चा है।
कितना उम्र होगा,
ये सर छः महीने का लगभग बच्चा हो गया और इसका बॉडी वेट सर इसका करीब करीब चौदह के जी प्लस होगा।
वजन कितना होगा? यानी कि बॉडी वेट इसका चौदह के जी है।
हाँ देखिए, एक बीटल का ये बच्चा आया है, ये भी बच्चा आपको पंद्रह के जी के आसपास में है।
इसकी माँ कौन सी है सर?
इस इसकी माँ तो बाहर है, जो हमारे घर की क्रॉस ब्रीड का बकरी तैयार हुआ है, और इसकी माँ भी क्रॉस ब्रीड बकरी का बच्चा है। तो क्रॉस ब्रीड में सर बॉडी वेट बढ़ जाता है।
बकरी अच्छी आती है, उसका जो अगर फीमेल होता है तो उसका दूध का अनुपात बढ़ जाता है। जब दूध का अनुपात बढ़ जाता है तो उसका जो बच्चा आएगा वो बॉडी ग्रोथ अच्छा करेगा, और जिसके माँ के पास दूध ही नहीं होगा तो उसका बच्चा कितना ग्रोथ करेगा।
यानी कि सर आपका कहने का यही मतलब हुआ ना कि जब भी बकरी पालन कोई भी शुरू करे तो शुरू में ठीक है ब्लैक बंगाल से कर सकता है, लेकिन धीरे धीरे वो उन्नत नस्ल पर उनको आना पड़ेगा,
आना पड़ेगा सर, इसलिए आना पड़ेगा कि शुरुआती दौर में अनुभव कम होता है और सस्ती दरों पे देहात की बकरियां हमको मिल जाती है। कम पूंजी में सीखने का एक अच्छा सुनहरा मौका मिलता है। हम उसको लाएं क्रॉस ब्रीड में, उसको धीरे धीरे ब्रीडर बाहर का रखें और उसको धीरे धीरे तब्दील करें। और जब आपके पास क्रॉस ब्रीड की बकरियां तैयार, आखिर लोग ढाई साल क्यों एवरेज लेता है कि बकरी पालन में अढ़ाई साल दो साल के बाद मुनाफा है, तो वो एक डेढ़ दो साल का जो पीरियड है वो हमें सीखने का पीरियड है। ब्लैक बंगाल लिए, उसको बाहरी ब्रीड के बकरे से क्रॉस कराए, उससे जो पठिया निकली उसको साल भर में हमने बकरी तैयार किया, फिर वहाँ से आपका आय और व्यय शुरू हो जाता है।
शुरू हो जाता है।
उससे जो बच्चा आता है अच्छा ग्रोथ में आता है और उसको आप कम समय में अच्छे दामों में उसको सेल कर सकते हैं।
आ, सही बात आपने बोला, जो भी बकरी पालन करते हैं तो दो पैसे कमाने के लिए सर करते हैं, चूँकि ये भी व्यवसाय बन गया है, व्यवसाय तो है ही है, गरीबों की गाय ऐसी नहीं कहा गया है, जो भी गांव देहात में करते हैं तो अपनी ज़रूरतों को जो माताएं बहन पूरा करती है, जैसे शादी विवाह के समय एक दो बकरी बेचती है लोग, पर्व त्यौहार में लोग अपने बकरी को बेचते हैं ताकि काम आ सके वो पैसे। और यहाँ भी आज बहुत सारे युवा जो व्यवसायिक तौर पर बकरी पालन कर रहे हैं तो वो भी दो पैसे कमाने के लिए कर रहे हैं। और कहा भी जाता है कि दो साल अढ़ाई साल के बाद ही इसमें इनकम मुनाफा आता है।
मुनाफा आता है।
तो एक और सवाल है सर कि बहुत सारे क्वेश्चन आते हैं हमारे दर्शकों के कि बकरी पालन तो कर रहे हैं, उसका ग्रोथ नहीं होता है, तो इसकी क्या वजह होती है, मूल कारण क्या है? क्या डिवार्मिंग इसकी मूल कारण है या फिर और कुछ कारण है या कुछ अनुवांशिक कारण है, बताइए सर।
देखिए सर, जो ब्लैक बंगाल है उसके साथ तो अनुवांशिक कारण है, क्योंकि उसका बॉडी वेट और ग्रोथ लिमिट है कि वो 15 केजी, 18 केजी और 20 केजी से ऊपर नहीं जाएगा। लेकिन जो बाहरी ब्रीड की बकरियां हैं इसका तो वजन बॉडी वेट जो है काफ़ी मतलब हद तक आगे जा सकता है। और जहाँ तक सवाल है बकरी का मेंटेनेंस, तो जहाँ तक आप देख रहे हैं सूखा दाना चारा खाती है, तो हर एक बकरी को डेढ़ से 200 ग्राम अनाज ज़रूरी है, तभी आपकी बकरियां मेंटेन में रहेगी। और या फिर चराई हो, तो हमारे पास चराई का सुविधा ये पाँच महीना बिल्कुल बंद होता है, फुल्ली स्टॉल फीड पे हम बकरियों को रखते हैं। और इसके एवरेज में इनको एनर्जी कहाँ से पूरा हो, तो कभी मिनरल्स, कभी लिवर टॉनिक, कभी आयरन टॉनिक, ये सब हम बीच बीच में इन लोग को देते रहते हैं ताकि हमारी बकरियां स्वस्थ रहे।
कोई भी किसान हो सर, या आप हो या तो हम हो या तो कोई और है जो हमारे दर्शक जो देख रहे हैं, जो किसान भाई, तो सोचते हैं कि कितना कम से कम कीमत में, कम से कम पैसे में, कम से कम लागत में अपने पशु को पाल सके, अपने फसल को तैयार कर सके। तो फिर स्टॉल फीड पर सर कहा जाता है कि खर्च ज़्यादा होता है, तो, तो फीड कॉस्ट को कम कैसे किया जाए, उसको कंट्रोल में कैसे रखा जाए, इसका कुछ उपाय सर बताइए हमारे दर्शकों को।
सर, फीड कॉस्ट को कम करने के लिए सबसे आसान तरीका है हरा चारा की खेती। अगर आप बकरी पालन में आते हैं तो आपके पास पाँच कट्ठा, आठ कट्ठा, दस कट्ठा जैसा भी हो, ऐसा ज़मीन होना चाहिए जिसमें आप बकरियों के लिए बारहों मास का हरा चारा आप लगाएं, ताकि आपका लो कॉस्ट पे बकरी पालन हो सके।
तो बरसात में सर कैसे संभव है?
बरसात में ज़मीन ऊंचा ज़मीन होना चाहिए, उसमें आप नेपियर लगा दें, दशरथ घास लगा दें। बहुत ऐसे यूट्यूब पर हमने देखा है, अच्छे अच्छे ज़मीनों में उनको पार्ट बाई ऐसे सिलसिलेवार से घास लगाते हैं।
सीढ़ी नुमा।
हाँ, सीढ़ी नुमा, जो इधर से काटते जाते हैं उधर से बढ़ता जाता है। हमारे पास भी घास की सुविधा थी, लेकिन इस बार संजोग ऐसा हुआ कि जिस खेत में हम घास लगाते थे वो खेत कोई और आदमी ले लिया और मेरा सारा घास का खेती खत्म हो गया।
तो अभी फ़िलहाल तो फीड कॉस्ट काफ़ी ज़्यादा आता होगा अभी सर।
हमारा बिल्कुल सर, हमारा प्रति बकरी बीस रुपये के लगभग में खर्च होता है,
अगर हरा चारा रहता तो ये खर्च नहीं होता।
नहीं होता, फिफ्टी परसेंट पे आ जाते हैं हम।
मेमना है उसका ग्रोथ कभी कभी नहीं होता है, क्या उसका कारण डिवार्मिंग ही है?
डिवार्मिंग
मेमना जन्म लेते हैं तो कितने दिन के बाद उसकी डिवार्मिंग जरूरी है और कितने अंतराल के बाद डिवार्मिंग करना चाहिए?
देखिए सर, पहला डिवार्मिंग तो दस से पंद्रह दिनों में, उसके बाद डेढ़ एक से डेढ़ महीने में दूसरा डिवार्मिंग, और बच्चे को हर दो महीने के अंतराल पे डिवार्मिंग ज़रूरी है और लीवर टॉनिक ज़रूरी है। डिवार्मिंग दे, चौबीस घंटे के बाद लीवर टॉनिक दे।
और लीवर टॉनिक सर कितने दिन दिया जाता है?
लीवर टॉनिक सर आठ से दस दिन दे डिवार्मिंग करने को, किसी भी कंपनी का जो अच्छा हो, जो अच्छा आपको लगे, आपके मार्केट में उपलब्ध हो।
किसी भी कंपनी का?
लिवोटास है, ब्रूटोन है, हेपावेज है या एक्वाफीड है, मेटा एम है, कई प्रकार के लीवर टॉनिक बाज़ार में उपलब्ध है, वो आप दे सकते हैं।
प्रेग्नेंट जो बकरी होती है सर, क्या उसको भी डिवार्मिंग किया जा सकता है?
बिल्कुल किया जा सकता है।
तो उसका तो अलग दवा आता होगा।
हाँ, फेलबेंडाजोल नाम से आता है, आप फेंटास प्लस से करें या क्यूराजान फोर्ट से करें।
तो डिवार्मिंग सर लगातार एक ही दवा से करना चाहिए कि बदल बदल से करना चाहिए?
नहीं सर, डिवार्मिंग हर बार अलग अलग करना, दवा से करना चाहिए। कभी आप इंजेक्शन के माध्यम से करें, कभी जो है क्यूराजान फोर्ट से करें, कभी जो है उसको फेलबेंडाजोल से करें, अल्बेंडाजोल से करें। तो दवा का हर दो महीने के बाद, जब आप तीन महीने के बाद डिवार्मिंग करते हैं तो उसका रोटेशन चेंज होना चाहिए, ताकि जो है एक ही दवा से बार बार, जैसे आदमी का स्वाद उब जाता है, उसी तरह कीड़ा जो है एक ही दवा खाने से वो एकदम परिपक्व हो जाता है कि हमको इससे कुछ होने वाला नहीं है,
तो अलग अलग चेंज करना पड़ेगा।
चेंज करना पड़ेगा।
सर अब बात आपने की हरा चारे की, अभी बरसात का मौसम है तो बरसात के मौसम में भी हरा चारा खिलाने में भी काफ़ी सावधानी बरतने की ज़रूरत पड़ती है।
थोड़ा सा मिस्टेक अगर किए तो फिर बकरियां बीमार हो जा सकती हैं या बीमार होती भी है। किस तरह की सावधानी हमारे किसान बंधुओं को रखनी चाहिए, इसके विषय में जानकारी दीजिए।
देखिए, अगर बरसात हो रही है लगातार, जैसे पिछले दस दिनों से बरसात लगातार हो रहा है, तो बरसात में कटा हुआ जो घास गीलापन का होता है, वो गीला घास बकरियों को न दें। उससे अच्छा है आप अगर शाम को घास देना चाहते हैं तो घास की कटाई सुबह में कर लें, और सुबह देना है तो शाम को कटाई कर लें। उनको यानी घास पे पानी का असर न होना चाहिए, शीत का असर न हो, और वही घास इनको दिया जाए ताकि इनको बीमारी से बचाया जा सके।
अभी फ़िलहाल आपके पास बकरियों की संख्या कितनी है और कितने ब्रीड की बकरी आपके पास उपलब्ध है?
हमारे साथ पास अभी फ़िलहाल में लगभग अड़तालीस बकरी बच्चे सहित हैं, जिसमें करीब छः सात ब्रीड की बकरी हमारे पास मौजूद है।
कौन कौन नस्ल की बकरी है सर?
हमारे पास एक पीस जखराना, बतीसा, बरबरी चार पीस, सिरोही तीन पीस, और आपको क्रॉस ब्रीड की बकरियां कम से कम दस बारह पीस, सोजत की पठिया है दो दो पीस में।
और ब्रीडर भी मैं देख रहा हूँ सर बरबरी का,
ब्रीडर सर तीन ब्रीडर मेरे पास है। एक सामने आपको दिखाई दे रहा है बरबरी का,
छोटे शायद दो दांत का है।
हाँ अभी अभी दो दांत में आया है ये बरबरी का ब्रीडर है। और एक आपको कोटा का है, करौली कोटा, एक करौली कोटा का ब्रीडर है जो यहाँ पे है, इधर आओ, ये भी दो दांत में है अभी।
जी जी।
और एक जमुना पारी और सिरोही का क्रॉस ब्रीड में एक ब्रीडर है जो देखिए वो ब्लैक एंड वाइट सामने जा रहा है।
तो जो भी बच्चे आपके फार्म में सर आए हैं तो इन्हीं तीनों ब्रीडर के आए हैं।
लग अभी इसी के बच्चे आए हैं सिर्फ।
ये सामने वाले जो जमुना पड़ी और ये सिरोही का है, इसी के सारे बच्चे हैं।
हाँ सिरोही, हाँ इसी के बच्चे हैं अभी हैं, क्योंकि इससे पहले बाकी जो बड़ा ब्रीडर बकरी देख रहे हैं बच्चा जो छः से सात महीने का है, वो सब ब्रीडर जो है इससे पहले वाले ब्रीडर का था, और अभी जो है तीन चार बच्चे इसके आए हैं।
तो जगह तो काफ़ी ज़्यादा है यहाँ पर, तो काफ़ी संख्या में यहाँ पर बकरियों की रखने की जगह आपके पास है। तो क्या इससे आगे भी बढ़ना है या अभी इतना ही रखना है इस बाबा?
नहीं सर, मेरा एक सिद्धांत है सर, तेते पाँव पसारिए जेते लांबी ठौर, उतना ही काम करे जो हमसे संभव हो। कहने के लिए अगर हम चार साल का एवरेज लेते हैं तो दस बकरी पालन करने वाला एक व्यक्ति एक साल में तीस के संख्या पे जाता है। तो उस हिसाब से अगर हम तीस के आंकड़ा लेके चलते हैं तो चार साल में एक सौ बीस बकरी मेरे पास होना चाहिए था, लेकिन मेरे पास अड़तालीस ही है। इसलिए है कि मैं एक लिमिट रखा हूँ कि मुझे मंथली खर्च इतना ही करना है और मैं इतने का देख रेख स्वयं कर सकता हूँ।
उससे ज़्यादा होगा तो आप बिक्री कर देते हैं।
उससे ज़्यादा होता है तो मैं बिक्री करता रहता हूँ।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद, बेहतरीन जानकारी आपके द्वारा हमारे दर्शकों को मिली।
धन्यवाद।
तो दोस्तों आपने सुना, बिल्कुल रियल टाइम एक्सपीरियंस जो इन्होंने गेन किया है वो आपके समक्ष रखा है। तो आज की जानकारी कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। दोस्तों इस तरह का और भी अपडेट जारी रहेंगे Grow My India YouTube channel पर, तो बने रहिएगा मेरे साथ। धन्यवाद।